गुड इवनिंग स्टूडेंट्स जैसा कि मैंने इसके पहले टॉपिक में आपको यूरोप में राष्ट्रवाद के पहले चैप्टर में आपको मैंने यूनान की स्वतंत्रता, ठीक इसके पहले वाले टॉपिक मैंने यूनान के स्वतंत्रता के संबंध में आपको टॉपिक जो था वो क्लियर किया था। आज मैं आपको रूमानी कल्पना और राष्ट्रीय भावना के बारे में बताने जा रहा हूँ। रूमानी कल्पना यानी एक सांस्कृतिक आंदोलन था ये आपका रूमानिकवाद, जिसका मुख्य उद्देश्य था लोगों में राष्ट्रवाद की भावना जो थी वो कला, काव्य, कहानियाँ, किस्सों और संगीत के माध्यम से उनमें किस तरह से राष्ट्र के प्रति प्रेम की भावना को बढ़ाया जा सके। बोल रहा है कि आमतौर पर रूमानी कलाकारों और कवियों ने तर्क वितर्क और विज्ञान के महिमा मंडन की आलोचना की और उसके जगह भावनाओं, अंतर्दृष्टि और रहस्य, रहस्यवादी भावनाओं पर जोर दिया। यानी रूमानीवाद जो कलाकार जो थे उन्होंने विज्ञान की आलोचना की और उसके जगह पर लोगों की भावनाएँ, अंतर्दृष्टि और जो रहस्यवादी भावनाएँ जो थी उसके ऊपर उन्होंने ज़्यादा जोर दिया था। उनका प्रयास था कि एक साझा सांस्कृतिक सामूहिक विरासत की अनुभूति और एक साझा सांस्कृतिक अतीत को राष्ट्र का आधार बनाया जाए। एक साझा सामूहिक विरासत और एक साझा सांस्कृतिक अतीत, यानी जो सांस्कृतिक अतीत था या जो विरासत थी, सामूहिक जो विरासत जो थी, इसको ही राष्ट्र का आधार माना, यानी इसी के आधार पर राष्ट्र का निर्माण किया जाए, ना कि विज्ञान या आ, या आपका विज्ञान या आपका बता रहा है इसमें आ, तर्क वितर्क जो था इसके पक्ष में वो लोग नहीं थे, ठीक है। जबकि वो चाहते थे कि एक ऐसा राज्य जो सांस्कृतिक और सामूहिक विरासत जो थे, साझा सामूहिक विरासत के ऊपर आधारित हो। जर्मन दार्शनिक योहान गॉटफ्रेड्स जैसे रूमानी चिंतकों ने दावा किया कि सच्ची जर्मनी संस्कृति उसके आम लोगों में निहित थी। ये एक दार्शनिक थे जिनका नाम योहान गॉटफर्ड गॉटफ्रीड था, जिन्होंने ये दावा किया था कि सच्ची जो संस्कृति, जर्मनी संस्कृति जो थी, वो उनके आम लोगों में निहित थी। यानी लोगों में राष्ट्र के प्रति जो प्रेम की भावना जो थी वो उनके अंदर थी, उसको उजागर करने का केवल ज़रूरत है। कैसे उनको इस चीज़ के बारे में बताया जाए। बोल रहा है कि राष्ट्र की सच्ची आत्मा लोकगीत, जन काव्य और लोक नृत्यों से प्रकट होती थी। यानी जोहन गॉटफ्रीड जो थे, जो कि एक रोमानी चिंतक थे, उन्होंने ये दावा किया था कि जो जर्मनी संस्कृति जो है, यानी उस देश की जो संस्कृति जो है वो आम लोगों में है और इसको उजागर करने के लिए केवल केवल सच्ची आत्मिक लोकगीत, जन काव्य और लोक नृत्य के द्वारा ही द्वारा हम उनकी राष्ट्र के राष्ट्र भावनाओं को उजागर कर सकते हैं या बढ़ा सकते हैं, जो कि उनके पहले से ही उनके अंदर थी, केवल उसको उजागर करना था। इसलिए लोक संस्कृति के इन स्वरूपों को एकत्र और अंकित करना राष्ट्र के निर्माण की परियोजना के लिए आवश्यक था। अगर आपको राष्ट्र का निर्माण करना है या राष्ट्र के को आपको निर्माण की कोई योजना है तो उसके लिए पहले आपको क्या करना पड़ेगा, लोकगीतों को एकत्रित करना पड़ेगा। कहानी, लोकगीत, जिसको सुनकर लोगों में अपने देश की संस्कृति या अपने देश के अतीत के बारे में समझ आ सके। बुरा स्थानीय बोलियों पर बल और स्थानीय लोक साहित्य को एकत्र करने का उद्देश्य केवल प्राचीन राष्ट्रीय भावनाओं को वापस लाना नहीं था, बल्कि आधुनिक राष्ट्रीय संदेश को ज़्यादा लोगों तक पहुंचाना था, जिनमें से अधिकांश निरक्षर थे। बोला कि जो ये लोकगीत, लोक कथाएं, इन सारी चीज़ों को इकट्ठा करने का मुख्य उद्देश्य ये नहीं था कि कि राष्ट्रीय भावनाओं को किस तरह से वापस लाया जाए, बल्कि इसके अलावा सबसे बड़ा कारण ये था कि उस समय ज़्यादातर लोग जो थे पढ़े लिखे नहीं थे और लोकगीतों के माध्यम से या लोक कथाओं के माध्यम से सुनकर उनके अंदर अपने देश की संस्कृति के बारे में उनको पता चलता और अपने देश से उनकी प्रेम जो थी वो लगाव जो था वो बढ़ता। बोला कि यह खास तौर पर पोलैंड पर लागू होता था, जिसका 18वीं सदी के अंत में रूस, प्रासा और ऑस्ट्रिया जैसे बड़ी शक्तियों ने विभाजन कर दिया था। बोला कि ये जो ऊपर आपको बता रहा है कि मतलब लोगों में लोकतंत्र की, सॉरी, राष्ट्रीय भावना को उजागर करने के लिए जिस तरह से लोक साहित्य और लोक गीतों को एकत्रित किया जा रहा था, अगर इसे हम लोग पोलैंड पर लागू करके देखें तो हमें ये दिखाई देता है क्योंकि रूस, प्रासा और ऑस्ट्रिया जैसी बड़ी शक्तियों ने क्या किया था, पोलैंड को एकदम विभाजित कर दिया था। यद्यपि पोलैंड अब स्वतंत्र भूक्षेत्र नहीं था, किंतु संगीत और भाषा के जरिए राष्ट्रीय भावना जीवित रखी गई थी। ये विभाजित होने के बाद पोलैंड जो था एक स्वतंत्र राष्ट्र नहीं था, उसके बावजूद भी इन लोक गीतों और राष्ट्र कहानियों के माध्यम से लोगों में राष्ट्र के प्रति प्रेम की भावनाओं को बचा के रखा गया था। मसलन कैरोल कुर्पिश्की ने राष्ट्रीय संघर्ष का अपने ओपरा और संगीत से गुणगान किया और पोलोनिश और मजुरका जैसे लोक नृत्यों को राष्ट्रीय प्रतीकों में बदल दिया। आगे आपका दे रहा है क्या, भाषा ने भी राष्ट्रीय भावनाओं के विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। बोल रहा है रूसी कब्जे के बाद पोलिश भाषा को स्कूलों से बलपूर्वक हटाकर रूसी भाषा को हर जगह जबरन लादा गया। बताओ, ऊपर तो आपको लोकगीत और लोक कथाएं, जो रोमानीवाद जो एक, एक सांस्कृतिक आंदोलन था, इसके बारे में बताया। अब आपको भाषा के बारे में बताएगा किस तरह से उसने राष्ट्रीय भावनाओं के विकास को में अपनी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, उसके अंदर बता रहा। जैसे कि आप देख रहे हैं कि इसके अंदर के ज़्यादातर पोलैंड के अंदर ज़्यादातर जो स्कूल थे वहाँ से पोलिश भाषा को हटाकर रूसी भाषा जो थी वो शुरू कर दी गई थी। 1831 में रूस के विरुद्ध एक सशस्त्र विद्रोह हुआ जिसे आखिरकार कुचल दिया गया। इसके अनेक सदस्यों ने राष्ट्रीय विरोध के लिए भाषा को एक हथियार बनाया। चर्च के आयोजनों और संपूर्ण धार्मिक शिक्षा में पोलिश का इस्तेमाल हुआ। बता रहा है कि 1831 में रूस के खिलाफ एक विद्रोह हुआ था जिसे कुचल दिया गया था और अनेक सदस्यों ने राष्ट्रवादी विरोध के लिए भाषा को हथियार के रूप में आजमाया था। जैसे चर्च के आयोजन हो या धार्मिक शिक्षा हो तो वहाँ पे पोलिश भाषा का इस्तेमाल किया गया था। इसका नतीजा ये हुआ कि बड़ी संख्या में पादरियों और बिशपों को जेल में डाल दिया गया क्योंकि वो लोग पोलिश भाषा का इस्तेमाल कर रहे थे या उसकी अनुमति दे रहे थे। रूसी अधिकारियों ने उन्हें सजा देते हुए साइबेरिया भेज दिया क्योंकि उन्होंने रूसी भाषा का प्रचार करने से इनकार कर दिया था। पोलिश भाषा रूसी प्रभुत्व के विरुद्ध संघर्ष के प्रतीक के रूप में देखी जाने लगी। तो ये आपको दो चीज़, एक रोमानीवाद और एक भाषा, किस तरह से भाषा के आधार पर लोगों ने जो था रूस, ऑस्ट्रिया और दूसरे देशों का विरोध किया था क्योंकि वो अपनी भाषा को नहीं छोड़ना चाहते थे या वो अपनी भाषा से उनको बहुत ज़्यादा लगाव था।
बुरा भूख, कठिनाइयाँ और जन विद्रोह। 1830 के दशक यूरोप में भारी कठिनाइयों को लेकर आया। 19वीं सदी के प्रथम भूभाग में पूरे यूरोप में जनसंख्या में जबरदस्त वृद्धि हुई। ज़्यादातर देशों में नौकरी ढूँढने वालों की तादाद उपलब्ध रोजगार से अधिक थी। तो बता रहा है अठारह सौ तीस के दशक में कि यूरोप में बहुत ज़्यादा कठिनाइयों का सामना करना पड़ा अठारहवीं सदी 1830 के करीब में, क्योंकि उस समय जनसंख्या जो थी बहुत तेज़ी से बढ़ रही थी और ज़्यादातर देश के लोग जो थे वो नौकरी खोजने के का कोशिश कर रहे थे और रोज़गार जो था वो ज़्यादा उपलब्ध नहीं था। ग्रामीण क्षेत्रों के अतिरिक्त आबादी शहर जाकर भीड़ में भरी गरीब बस्तियों में रहने लगी। मजबूर होकर वो लोग शहर में जाकर वहाँ पर छोटी मोटी बस्तियाँ जो थी वहाँ पर रहना उन्होंने शुरू कर दिया। नगरों के लघु उत्पादकों को अक्सर इंग्लैंड में आयातित मशीन से बने सस्ते कपड़ों से करती कड़ी प्रतिस्पर्धा का सामना करना पड़ रहा था। इंग्लैंड में औद्योगिकरण का स्तर महाद्वीप से ऊँचा था। महाद्वीप का यह प्रतिस्पर्धा कपड़ा उद्योग से ज़्यादा झेलना पड़ रही थी, क्योंकि उसका उत्पादन मुख्यतः घरों और छोटे कारखानों में होता था। यह बता रहा है कि नगरों के जो लघु उत्पादक जो थे वो अक्सर इंग्लैंड से जो मशीन से बने हुए कपड़े होते थे उसको बेचते थे, वो काफ़ी सस्ता होता था, जिसका सामना जो था उत्पादक जो थे आपका बुनकर जो थे वो नहीं कर पाते थे उसका सामना। इसके अलावा महाद्वीप के अंदर जो औद्योगिकरण का स्तर जो था वो काफ़ी ऊँचा था। सॉरी, इंग्लैंड में औद्योगिकरण का स्तर जो था महाद्वीप से काफ़ी ज़्यादा ऊँचा था। महाद्वीप को यह प्रतिस्पर्धा कपड़ा उद्योग से ज़्यादा झेलना पड़ रही थी, क्योंकि ज़्यादातर कपड़ा उत्पादन जो था वो छोटे मोटे कारखानों में होता था, केवल कुछ ही उत्पादन जो था वो मशीन से किया जाता था महाद्वीप में। यूरोप के इन इलाकों में जहाँ कुलीन वर्ग अभी भी सत्ता में थे, कृषक सामंती शुल्क और जमींदारी क्या बोझ के तले दबे हुए थे। खाने पीने के चीज़ों के मूल्य बढ़ने या किसी वर्ष फसल के खराब होने के शहर और गांवों में व्यापक गरीबी फैल जाती थी। अभी भी बता रहा है कि कई सारे यूरोप में ऐसे इलाके थे जहाँ पे कुलीन वर्ग का अधिकार था, सत्ता था, और जो वहाँ के लोग जो थे, किसान जो थे, वो जमींदारी और सामंती शुल्क से के तले दबे हुए थे, यानी उससे स्वतंत्र नहीं थे। और खाने पीने की चीज़ जो जो था वो काफ़ी ज़्यादा महँगा हो गया था और जब फसल ख़राब हो जाता था तो स्थिति और भी ज़्यादा भयावह हो जाती थी। 1848 ऐसा ही एक वर्ष था। खाने पीने की कमी और व्यापक बेरोजगारी से पेरिस के लोग सड़कों पर उतर आए। जगह जगह अवरोध लगाए गए और लुई फिलिप्स को भागने पर मजबूर किया। राष्ट्रीय सभा ने एक गणतंत्र की घोषणा करते हुए 21 वर्ष से ऊपर सभी वयस्क पुरुषों को मताधिकार प्रदान किया।
और काम के अधिकार की गारंटी दी। रोजगार उपलब्ध कराने के लिए राष्ट्रीय कारखाना स्थापित किए गए। बता रहा 1848 में उदाहरण आपका एक एग्जाम्पल लेके समझा रहा है कि एक ऐसा ही समय था जब उत्पादन रेट जो था काफ़ी बढ़ चुका था, जनसंख्या काफ़ी ज़्यादा थी, बेरोजगारी बहुत ज़्यादा थी और इसको लेकर लोग जो थे काफ़ी ज़्यादा नाखुश थे और उन्होंने इतना ज़्यादा विरोध किया कि लुई फिलिप जो था उसको वो क्षेत्र को छोड़कर भागने के लिए वो मजबूर हुआ। उसके बाद राष्ट्रीय सभा जो थी उसने एक राष्ट्रीय सभा जो थी उसने घोषणा एक घोषणा करते हुए 21 वर्ष से ऊपर की आयु के लोगों को मत देने का अधिकार जो था वो प्रदान कर दिया था। बोरा इससे पहले 1845 में सिलसिया सिलेशिया में बुनकरों ने उन ठेकेदारों के खिलाफ विद्रोह कर दिया था जो उन्हें कच्चा माल देकर निर्मित कपड़ा लेते थे। ये थोड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान रखिएगा। रूमानीवाद के बाद दूसरा टॉपिक है इंपॉर्टेंट, बुनकरों के बारे में बता रहा है आपको। 1845 में बुनकरों की स्थिति क्या थी, ये बता रहा है कि बुनकर जो थे उन ठेकेदारों का विरोध करना शुरू कर दिया जो जो कि उनसे बने हुए कच्चा माल देकर उनसे बने हुए निर्मित कपड़ा जो थे वो लेते थे, परंतु उसकी कीमत जो थी वो बहुत कम देते थे। पत्रकार विलियम्स विल्हेम्स वॉल्फ ने सिलेशिया के कवि को घटना, एक गांव की घटनाएं इस प्रकार बयान की है। ये आपको घटना दिया हुआ है। बोल रहा है कि इन गांवों में सूती कपड़ा बुनने का व्यवसाय सबसे व्यापक है। सबसे ज़्यादा अगर कोई किसी चीज़ का उत्पादन होता है तो वो होता है सूती कपड़े का। काम के लिए बेताब लोगों का फायदा उठाकर ठेकेदारों ने बनवाए जाने वाले माल की कीमतें गिरा दी है। इतना ज़्यादा डिमांड था, बेरोजगारी था कि ठेकेदार जो थे वो कपड़े की कीमत जो थी वो कम देते थे। 4 जून को दोपहर 2 बजे बुनकरों की एक भीड़ अपने घरों से निकली और दो कतारों में चलते हुए ठेकेदारों की कोठी पहुंची। वे ज़्यादा मजदूरी की मांग कर रहे थे। उनके साथ कभी घृणा का व्यवहार किया गया तो कभी धमकियां दी गई। इसके बाद ये भीड़ घर से घर में ज़बरदस्ती घुस गई और चमचमाती खिड़कियां, फर्नीचर और चीनी मिट्टी की बनी नाफीस चीज़ें तोड़ दी। एक अन्य गुट ने भंडार गृह में घुसकर कपड़े के भंडार को लूटकर उसे तार तार कर दिया। ठेकेदार अपने परिवार के साथ पड़ोस के गांव भाग गए। हालांकि ऐसे व्यक्ति को उस गांव ने शरण देने से इनकार कर दिया था। वे 24 घंटों बाद सेना को बुलाकर उसकी मदद से लौटा। इसके बाद जो टकराव हुआ उसमें 11 बुनकरों को गोली मार दी गई।
चलिए नेक्स्ट टॉपिक आपका 1848 उदारवादियों की क्रांति। चलिए देखा जाए, बोल रहा कि 1848 में जब अनेक यूरोपीय देशों में गरीबी, बेरोजगारी और भुखमरी से ग्रस्त किसान मजदूर विद्रोह कर रहे थे, तब उसने समांतर पढ़े लिखे मध्यवर्गियों की एक क्रांति भी हो रही थी। फरवरी 1848 की घटनाओं में से राजा को गद्दी छोड़नी पड़ी थी क्योंकि विद्रोह काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका था और इसका नेतृत्व मध्य वर्ग के पढ़े लिखे लोग जो थे वो कर रहे थे। बोल रहा है कि एक गणतंत्र की घोषणा की गई जो सभी पुरुषों को मत देने का आधार, मत देने का अधिकार जो था वो देना चाहता था। दो मिनट क्या कीजिएगा, सॉरी। हम्म जैसे जैसे यूरोप के अन्य भागों में जहां अभी तक स्वतंत्र राष्ट्र राज्य अस्तित्व में नहीं आए थे, जैसे Germany, Italy, Poland, Austro Hungarian साम्राज्य, वहां के उदारवादी मध्यवर्गीय वर्गों के स्त्री पुरुषों ने संविधानवाद की मांग को राष्ट्रीय एकीकरण की मांग के साथ जोड़ दिया था। बता रहा है कि यूरोप के बहुत से ऐसे भाग थे जहां पे अभी भी स्वतंत्र राष्ट्र जो था वो अस्तित्व में नहीं आए थे, जैसे जर्मनी हो गया, इटली हो गया, पोलैंड हो गया, एस्ट्रो हैंगरियंस जैसे साम्राज्य हो गए जहाँ पे अभी भी स्वतंत्र राष्ट्र का अस्तित्व जो था वो स्थापित नहीं हुआ था। तो वहाँ पे उदारवादी मध्यवर्गीय वर्गों के जो स्त्री पुरुष जो थे उन्होंने राष्ट्रीय एकीकरण यानी राष्ट्रों को जोड़ने के की मांग को मांग के साथ संविधान की मांग जो थी उसको भी जोड़ दी थी। उन्होंने बढ़ते जन असंतोष का फायदा उठाया और एक राष्ट्र राज्य के निर्माण की मांगों को आगे बढ़ाया। ये राष्ट्र राज संविधान प्रेस की स्वतंत्रता और संगठन बनाने की आज़ादी जैसे संसदीय सिद्धांतों पर आधारित था। बता रहा है कि उदारवादी मध्य वर्ग के स्त्री पुरुष जो थे उन्होंने देखा कि लोगों में काफ़ी ज़्यादा असंतोष है और इसका फ़ायदा उठाकर उन्होंने तीन मांग, एक राष्ट्र राज संविधान यानी स्वतंत्र संविधान, प्रेस की स्वतंत्रता और संगठन बनाने की आज़ादी को भी कि उनकी जो मांग जो थी वो संसदीय सिद्धांतों पर आधारित था, जिसके अंदर प्रेस की आज़ादी, संगठन बनाने की आज़ादी, एक राष्ट्र राज का निर्माण करने की अधिकार जो थे वो मिलने चाहिए थे। जर्मन इलाकों में बड़ी संख्या में राजनीतिक संगठनों ने फ्रैंक जर्मन सॉरी आज इतना ही रहने दीजिए, कल पढ़ा जाएगा जर्मन इलाकों में, ठीक है। चलो रुकिए, पढ़ा दे रहा हूँ। जर्मन इलाकों में बड़ी संख्या में राजनीतिक संगठनों ने फ्रैंकफर्ट शहर में मिलकर एक सर्वे जर्मन नेशनल असेंबली के पक्ष में मतदान का फैसला लिया। 18 मई 1848 को 831 निर्वाचित प्रतिनिधियों ने एक सजे धजे एक सजे धजे जुलूस में जाकर फ्रैंकफर्ट संसद में अपना स्थान ग्रहण किया। यह संसद सेंट पॉल चर्च में आयोजित हुई। ये बता रहा है कि राजनीतिक संगठन, बड़ी संख्या में राजनीतिक संगठन जो थे, एक फ्रैंकफर्ट शहर था जर्मनी में, वहाँ वो लोग इकट्ठा हुए और जर्मन नेशनल असेंबली के पक्ष में मतदान का फैसला लिया गया। उन्होंने एक जर्मन राष्ट्र के लिए एक संविधान का प्रारूप तैयार किया। जर्मन राष्ट्र के अंदर का संविधान कैसा होना चाहिए था, उसका उन्होंने प्रारूप जो था किस तरह का होना चाहिए था वो तैयार किया। इस राष्ट्र की अध्यक्षता एक ऐसे राजा को सौंपी गई जिसे संसद के अधीन रहना था। जब प्रतिनिधियों ने प्रासा के राजा फ्रेडरिक विलियम चतुर्थ को ताज पहनने की पेशकश की तो उसने अस्वीकार कर दिया। बता रहा है कि जो जर्मन के अंदर जो राष्ट्रीय राजनीतिक संगठनों का जो सभा का आयोजन हुआ था, जिसके अंदर उन्होंने ये फैसला लिया था कि एक राजा जो होगा जर्मन राष्ट्र का, वो संविधान के अधीन होगा, और इसके लिए उन्होंने फ्रेडरिक विलियम्स चतुर्थ को ताज पहनाने की पेशकश की थी, जिसे उन्होंने मना कर दिया था। जहां कुलीन वर्ग और सेना का विरोध बढ़ गया, वहीं संसद के सामाजिक आधार कमजोर हो गया। बता रहा है कि जिस तरह से कुलीन वर्ग और सेना जो था, उन्होंने इसका विरोध करना शुरू कर दिया और और संसद का सामाजिक आधार जो था, यानी लोगों का जो आ, समर्थन जो था, वो धीरे धीरे कम होता चला गया। संसद में मध्य वर्गों का प्रभाव अधिक था, जिन्होंने मजदूरों और कारीगरों की मांगों का विरोध किया, जिससे वो इसका समर्थन खो बैठे। इसका सबसे बड़ा कारण है कि जो राष्ट्रीय राजनीतिक जो सभा जो थी, जिसके अंदर उदारवादियों द्वारा एक सभा का गठन किया गया था, जिन्होंने जर्मन संविधान का प्रारूप तैयार किया था, परंतु परंतु जिस तरह से कुलीन और सेना का विरोध बढ़ रहा था और उसके अलावा सामाजिक अधिकार जिस तरह से कमज़ोर, सामाजिक आधार जिस तरह से कमज़ोर होता जा रहा था। और एक सबसे बड़ा कारण क्या था कि मजदूरों और कारीगरों की मांग का विरोध किया था उदारवादियों ने, जिससे कि उनका समर्थन भी उन्होंने खो दिया और अंत में सैनिकों को बुलाया गया और असेंबली को भंग होने पर मजबूर किया गया। उदारवादी आंदोलन के अंदर महिलाओं को राजनीतिक अधिकार प्रदान करने का मुद्दा विवादास्पद था। हालाँकि आंदोलन में वर्षों से बड़ी संख्या में महिलाओं ने सक्रिय रूप से भाग लिया था। बोला कि जिस तरह से उदारवादी आंदोलन जो था, जिसके अंदर महिलाओं को राजनीतिक अधिकार प्रदान करने का मुद्दा जो था, उठाया गया था, वो बहुत ज़्यादा विवाद से जुड़ा हुआ था। पर अगर देखा जाए तो आंदोलन में वर्षों से महिलाएँ जो थी काफ़ी ज़्यादा सक्रिय थी और उनको ये विश्वास था कि संगठन जो है उनको राजनीतिक अधिकार जो है वो प्रदान करेगा। बोला कि महिलाओं ने अपने राजनीतिक संगठन स्थापित किए, अखबार शुरू किए और राजनीतिक बैठकों और प्रदर्शनों में शामिल हुई। इसके बावजूद उन्हें असेंबली में चुनाव के दौरान वोट देने का अधिकार जो था वो नहीं दिया गया। जब सेंट पॉल चर्च में फ्रैंकफर्ट संसद की सभा आयोजित की गई थी, तब महिलाओं को केवल प्रेक्षकों की हैसियत से दर्शक दीर्घा में खड़ा होना पड़ा था। हालाँकि रूढ़िवाद ताकतें 1848 में उदारवादी आंदोलन को दबा पाने में कामयाब हुई, किंतु वो पुरानी व्यवस्था बहाल नहीं कर पाई। 1848 में उदारवादी जो थे, उनकी ताकतों को, उस आंदोलन को उन्होंने दबा तो दिया था, परंतु पुरानी जैसी हैसियत जो थी, व्यवस्था जो थी, वो फिर से दोबारा बहाल नहीं कर पाए। राजाओं को ये समझ में आना शुरू हो गया था कि उदारवादी राष्ट्रवादी क्रांतिकारियों को रियायतें देकर ही क्रांति और और दमन का चक्र जो है वो समाप्त किया जा सकता है। अतः 1848 के बाद के वर्षों में मध्य और पूर्वी यूरोप की निरंकुश राजशाही ने उन परिवर्तनों को आरंभ किया जो पश्चिमी यूरोप में 1815 से पहले हो चुके थे। इस प्रकार हैब्सबर्ग अधिकार वाले क्षेत्रों और रूस में भूदासत्व और बंधुआ मजदूरी समाप्त कर दी गई। हैब्सबर्ग शासकों ने हंगरी के लोगों को ज़्यादा स्वायत्तता प्रदान की, हालाँकि इसे निरंकुश मैग्यारों के प्रभुत्व का रास्ता भी साफ हुआ था। चलिए आज इतना ही रहने दीजिए, कल मैं आपको इसका होमवर्क भी दूँगा, ठीक है। चलिए थैंक यू.